नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या सिंह। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की खास खबरों के बारे में। शिक्षा मंत्रालय ने राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण 2021 रिपोर्ट जारी की। केंद्र सरकार ने विश्व बैंक के वर्ल्ड वाइड गवर्नेंस इंडिकेटर्स में निम्न स्कोर दिए जाने पर विरोध प्रकट किया। उच्चतम न्यायालय ने सेक्स वर्क को पेशे के रूप में मान्यता दी। पेट्रोल में इथेनॉल मिश्रण को अगले तीन वर्षों में 20 प्रतिशत तक बढ़ाया जाएगा। उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया कि वस्तु एवं सेवा कर परिषद की सभी सिफारिशें संघ और राज्यों पर बाध्यकारी नहीं हैं। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। शिक्षा मंत्रालय ने राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 जारी की। राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण भारत में सबसे बड़ा राष्ट्रव्यापी नमूना आधारित शिक्षा सर्वेक्षण है। ये सर्वेक्षण जिला, राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर छात्रों में सीखने की क्षमता पर फीडबैक प्रदान करने के लिए आयोजित किया जाता है। इसका आयोजन शिक्षा मंत्रालय के अधीन स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग के तत्वावधान में किया जाता है। इसका आयोजक संगठन केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है। इस सर्वेक्षण की रूपरेखा और घटक एनसीईआरटी द्वारा तैयार किए गए हैं। एनएएस 2021 का आयोजन 22 अलग अलग भाषाओं में ओएमआर आधारित उपलब्धि परीक्षण के माध्यम से किया गया है। ये सर्वेक्षण कक्षा तीन, पाँच, आठ और दस के छात्रों के लिए आयोजित किया जाता है। कक्षा तीन और पाँच के छात्रों का मूल्यांकन पाठ्यक्रम के तीन विषयों में किया जाता है। कक्षा आठ के छात्रों का मूल्यांकन चार विषयों में किया जाता है और कक्षा दस के छात्रों का मूल्यांकन पाँच विषयों में किया जाता है। सर्वेक्षण में राज्यों के सरकारी स्कूल, सरकारी सहायता प्राप्त स्कूल, गैर सहायता प्राप्त निजी स्कूल और केंद्र सरकार के स्कूल शामिल किए गए हैं। राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण के मुख्य निष्कर्षों की बात करें तो इसमें सभी विषयों और कक्षाओं के प्रदर्शन स्तरों में गिरावट दर्ज की गई है। अठहत्तर प्रतिशत छात्रों ने माना कि महामारी के दौरान घर पर सीखना बोझिल लगता था। चौबीस प्रतिशत छात्रों के पास घर पर डिजिटल उपकरण उपलब्ध नहीं थे। 18 प्रतिशत बच्चों की माता पढ़ लिख नहीं सकती थी। इसके अलावा सात प्रतिशत स्कूल शिक्षकों की अनुपस्थिति का सामना कर रहे हैं। इस सर्वेक्षण का ये महत्व है कि ये जिला, राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर छात्रों की उपलब्धि का आकलन प्रदान करता है और शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करता है। विनियामकीय गुण और सीखने की क्षमता में समानता सुनिश्चित करने के लिए नीति निर्माण तथा शैक्षणिक पहलों को डिजाइन करने के लिए इनपुट प्रदान करता है। इसके अलावा अन्य संबंधित जानकारी भी है, जैसे शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट यानी A S E R. A S E R सीखने की क्षमता का व्यापक आकलन करने वाला एक अन्य सर्वेक्षण है। इसे वर्ष 2005 में एनजीओ प्रथम ने शुरू किया था। ए एस ई आर सभी ग्रामीण जिलों को शामिल करने वाला एक वार्षिक पारिवारिक सर्वेक्षण है। इसमें सभी बच्चों को शामिल किया जाता है। इनमें स्कूल छोड़ने वाले बच्चे या ऐसे बच्चे जो कभी स्कूल नहीं गए हैं, उनकी भी पहचान की जाती है। सर्वेक्षण में तीन से सोलह वर्ष आयु वर्ग के सभी बच्चों की स्कूली शिक्षा की स्थिति का आकलन किया जाता है।
वहीं पाँच से सोलह वर्ष आयु वर्ग के सभी बच्चों की पढ़ने की बुनियादी क्षमता और बुनियादी अंकगणितीय क्षमता का आकलन किया जाता है। अगली खबर विश्व बैंक से संबंधित है। केंद्र सरकार ने विश्व बैंक के वर्ल्ड वाइड गवर्नेंस इंडिकेटर में निम्न स्कोर दिए जाने पर विरोध प्रकट किया है। विश्व बैंक के वर्ल्ड वाइड गवर्नेंस इंडिकेटर्स के विश्लेषण में भारत के स्कोर सभी संकेतकों में उसके समकक्षों के मुकाबले काफी कम है। ये विश्लेषण भारत की सोवेरन रेटिंग के लिए एक प्रमुख आधार है। इन डेटा स्रोतों में थिंक टैंक, सर्वेक्षण एजेंसियां और अंतर्राष्ट्रीय मीडिया जैसे Freedom House, Economist Intelligence Unit आदि शामिल हैं। इनके विश्लेषण भारत की सोवेरन रेटिंग को घटा सकते हैं। वर्ल्ड गवर्नेंस इंडिकेटर रिपोर्ट वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से 2020 की अवधि में 200 से अधिक देशों और राज्य क्षेत्रों के लिए समग्र और व्यक्तिगत अभिशासन संकेतकों के बारे में सूचना देती है। ये संकेतक शासन के छह आयामों पर आधारित हैं। इसमें सर्वेक्षण के माध्यम से औद्योगिक और विकासशील देशों में बड़ी संख्या में उद्यम, नागरिक और विशेषज्ञों की सामूहिक राय को शामिल किया जाता है। इससे पहले भी कई अन्य रिपोर्टों में भारत की स्थिति को निम्नतर दिखाने पर आपत्ति जताई गई है, जैसे कि डब्ल्यू एच ओ की कोविड नाइन्टीन की वजह से मृतकों की संख्या का अनुमान लगाने की पद्धति। इसके अलावा इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की रैंकिंग में भारत का स्थान वर्ष 2014 के 27 से गिरकर वर्ष 2019 में इक्यावन हो गया था तथा विश्व भुखमरी सूचकांक 2021 में भारत को विश्व के 116 देशों में 101वें स्थान पर रखा गया है। हालांकि ऐसी रिपोर्टों की कई कमियां भी हैं, जैसे कि रैंकिंग की पद्धति में किसी एक विशेष संकेतक को ज्यादा महत्व दिया जाता है, अनुचित सांख्यिकीय या गणितीय मॉडल का उपयोग किया जाता है, महत्वपूर्ण इनपुट को शामिल किए बिना किसी देश के पिछले प्रदर्शन से तुलना की जाती है, अन्य वस्तुनिष्ठ घटकों को मापने के लिए एक व्यक्तिपरक दृष्टिकोण का उपयोग किया जाता है। वर्ल्ड गवर्नेंस इंडिकेटर्स के तहत शासन के छह आयाम हैं: लोगों की आवाज और उनके प्रति जवाबदेही, राजनीतिक स्थिरता और हिंसा या आतंकवाद की अनुपस्थिति और सरकार की प्रभावशीलता। ये खबर पेपर वन के टॉपिक सुभेद्य वर्गों से संबंधित है। उच्चतम न्यायालय ने एक महत्वपूर्ण निर्णय देते हुए सेक्स वर्क को पेशे के रूप में मान्यता दे दी है। आपको बता दें कि उच्चतम न्यायालय ने सेक्स वर्कर्स के लिए अनुच्छेद 21 के अनुसार गरिमा के साथ जीवन जीने के लिए अनुकूल परिस्थितियां बनाने के लिए ये निर्देश जारी किए हैं। ये निर्देश अनुच्छेद 142 के तहत जारी किए गए हैं। अनुच्छेद 142 उच्चतम न्यायालय को किसी भी मामले में या उसके समकक्ष लंबित मामले में पूर्ण न्याय करने के लिए विवेकाधीन शक्ति प्रदान करता है और इसी विवेकाधीन शक्ति के तहत उच्चतम न्यायालय ने जो दिशा निर्देश जारी किए हैं उनमें कहा गया है कि वयस्क और सहमति देने वाले सेक्स वर्कर्स के खिलाफ कोई पुलिस हस्तक्षेप या आपराधिक कार्रवाई नहीं की जाएगी। इसके तहत बच्चे को केवल इस आधार पर मां से अलग नहीं किया जाना चाहिए कि वो देह व्यापार में लिप्त है। बचाव कार्यों की रिपोर्ट करते समय मीडिया को उनकी तस्वीरें प्रकाशित नहीं करनी चाहिए या फिर उनकी पहचान उजागर नहीं करनी चाहिए। केंद्र और राज्यों को कानून में सुधार के लिए सेक्स वर्कर्स या उनके प्रतिनिधियों को शामिल करना चाहिए। UIDAI सेक्स वर्कर्स को आधार कार्ड प्रदान करेगा, भले ही वे निवास प्रमाण प्रस्तुत करने में असमर्थ हों। ये राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन या राज्य स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी किया जाता है। सेक्स वर्कर्स द्वारा सामना की जाने वाली जो समस्याएं हैं वे ये हैं कि वे हिंसा, अपराधीकरण और हाशिए पर धकेल दिए जाने की स्थिति का सामना करती हैं। उन पर एचआईवी से संक्रमित होने का उच्च खतरा बना रहता है। भारत में सेक्स वर्क की कानूनी स्थिति की बात करें तो भारतीय दंड संहिता के तहत स्वैच्छिक लैंगिक कृत्य या वैश्यावृत्ति को गैर कानूनी नहीं माना जाता है। हालांकि अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 के तहत वैश्यालय चलाना, इसके लिए दलाली करना या उसका मालिक होना गैर कानूनी है। भारत में सेक्स वर्कर्स के लिए अन्य पहलें भी हैं, जैसे कि सेक्स वर्कर्स के लिए पुनर्वास योजना, देह व्यापार के लिए इनकी तस्करी को रोकने, उनके बचाव, पुनर्वास, पुनः समेकन और प्रत्यावर्तन के लिए उज्ज्वला योजना चलाई गई। इसके अलावा national network of sex workers स्थापित किया गया। अगली खबर ऊर्जा क्षेत्र से है। पेट्रोल में इथेनॉल मिश्रण को अगले तीन वर्षों में 20 प्रतिशत तक बढ़ाया जाएगा। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय जैव ईंधन नीति 2018 में संशोधनों को मंजूरी दी है। इन संशोधनों के द्वारा पेट्रोल में 20 प्रतिशत इथेनॉल मिश्रण के लक्ष्य को वर्ष 2030 की जगह अब वर्ष 2025 तक प्राप्त किया जाएगा। भारत में मई 2022 तक पेट्रोल में नौ दशमलव नौ शून्य प्रतिशत इथेनॉल मिश्रण की उपलब्धि हासिल की जा चुकी है। वित्तीय वर्ष 2022 के अंत तक इसके 10 प्रतिशत तक पहुंचने का अनुमान है। इथेनॉल मिश्रित पेट्रोल के बारे में बात करें तो इथेनॉल एक कार्बनिक यौगिक एथिल अल्कोहल है। गैसोलीन की तुलना में इसका ऑक्टेन नंबर ज्यादा है, इसलिए ये पेट्रोल के ऑक्टेन नंबर में सुधार करता है। क्योंकि इथेनॉल में ऑक्सीजन होता है, इसलिए ये ईंधन के पूर्ण दहन में मदद करता है और इससे कम उत्सर्जन होता है। लक्ष्य प्राप्ति अवधि कम किए जाने से लाभ ये होगा कि प्रतिवर्ष तीस हजार करोड़ रुपए के बराबर की विदेशी मुद्रा की बचत होगी, ऊर्जा सुरक्षा में वृद्धि होगी, कम कार्बन का उत्सर्जन होगा, खराब हो चुके खाद्यान्नों का बेहतर उपयोग किया जा सकेगा और किसानों की आय में वृद्धि होगी। हालांकि इससे जुड़ी कई मुख्य चिंताएं भी हैं, जैसे कि पेट्रोल में 10 प्रतिशत इथेनॉल के मिश्रण के लिए वाहनों के इंजनों में बड़े बदलाव की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन 20 प्रतिशत मिश्रण के लिए कुछ बदलावों की जरूरत हो सकती है। इससे वाहनों की कीमतों में बढ़ोतरी हो सकती है। लक्ष्य प्राप्ति के लिए अधिक जल की मात्रा की जरूरत वाली फसलों के लिए अत्यधिक भूमि की जरूरत होगी। ऐसे में उत्सर्जन में वास्तविक कमी का लाभ कम हो सकता है। राष्ट्रीय जैव ईंधन नीति को वर्ष 2018 में जारी किया गया। इसका उद्देश्य ईंधन मिश्रण को प्रोत्साहित करके आयात पर निर्भरता को कम करना है। इसमें बायो एथेनॉल, बायोडीजल और बायो सीएनजी पर बल दिया गया है। इस नीति के प्रमुख भागों में शामिल है इथेनॉल मिश्रण कार्यक्रम, दूसरी पीढ़ी के इथेनॉल का उत्पादन, ईंधन में मिश्रित किए जाने वाले उत्पादों के उत्पादन की क्षमता बढ़ाना, इथेनॉल उत्पादन के लिए प्रारंभिक सामग्री के रूप में इस्तेमाल कच्चे माल में अनुसंधान एवं विकास, इन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए वित्तीय प्रोत्साहन आदि। ये नीति इथेनॉल उत्पादन के लिए अधिशेष चावल या क्षतिग्रस्त खाद्यान्नों को कच्चे माल के रूप में उपयोग करने की अनुमति भी देती है।
अगली खबर संघ और राज्यों की कर व्यवस्था पर आधारित है। उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया है कि वस्तु एवं सेवा कर परिषद की सभी सिफारिशें संघ और राज्यों पर बाध्यकारी नहीं हैं। उच्चतम न्यायालय ने जीएसटी व्यवस्था में जीएसटी परिषद, केंद्र और राज्यों की भूमिकाओं तथा उनके परस्पर संबंधों को परिभाषित किया है। जीएसटी व्यवस्था पर उच्चतम न्यायालय के निर्णय में कहा गया है कि संसद और राज्य विधानसभाओं के पास जीएसटी पर कानून बनाने की समान शक्ति है। अनुच्छेद 246 ए जीएसटी पर केंद्र और राज्यों के कानून के बीच विसंगतियों को दूर करने के लिए एक असंगत प्रावधान की परिकल्पना नहीं करता है। अनुच्छेद 246 ए जीएसटी के संबंध में कानून बनाने की शक्ति से संबंधित है। जीएसटी परिषद भारत में अप्रत्यक्ष कर प्रणाली तक सीमित केवल एक संवैधानिक निकाय नहीं है। ये संघवाद और लोकतंत्र को बढ़ावा देने वाली एक महत्वपूर्ण संस्था भी है। जीएसटी कानून के निर्णय में कहा गया है कि 101वें संविधान संशोधन अधिनियम 2016 के अनुसार जीएसटी परिषद का प्रत्येक निर्णय उपस्थित सदस्यों के भारित मतों के कम से कम तीन चौथाई बहुमत से लिया जाएगा। जीएसटी कानून के निर्णय के तहत केंद्र सरकार के मत का भारांश किसी बैठक में डाले गए कुल मतों का एक तिहाई होता है। सभी राज्य सरकारों के मतों का भारांश किसी बैठक में डाले गए कुल मतों का दो तिहाई होता है। हालाँकि किसी भी असहमति के मामले में केंद्र सरकार अपने समर्थन को तीन चौथाई बहुमत से नीचे ला सकती है, जो किसी निर्णय को पारित करने के लिए जरूरी है। जीएसटी परिषद के गठन का प्रावधान संविधान के अनुच्छेद दो ए एक के तहत किया गया है। जीएसटी परिषद जीएसटी के मुद्दों पर सलाह देने और सिफारिश करने वाला एक संवैधानिक निकाय है। जीएसटी परिषद केंद्र और राज्यों का एक संयुक्त मंच है। इस परिषद में ये सदस्य शामिल हैं। जीएसटी परिषद में केंद्रीय वित्त मंत्री अध्यक्ष होते हैं, केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री सदस्य के रूप में होते हैं और राज्यों के वित्त या कराधान के प्रभारी मंत्री या प्रत्येक राज्य सरकार द्वारा नामित कोई अन्य मंत्री इसका सदस्य हो सकता है। और आइए बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की। पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल। भारतीय निर्वाचन आयोग ने 2100 से ज्यादा पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के विरुद्ध श्रेणीबद्ध कार्रवाई शुरू की है। इन दलों ने लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा 29 का उल्लंघन किया है। इस कार्रवाई के तहत उन्हें प्रधान कार्यालय के पते पर किसी भी बदलाव के संबंध में ईसीआई को सूचित करना होगा, जो कि धारा उनतीस ए के सब क्लॉज नौ के तहत होगा। साथ ही राजनीतिक दलों को अपने अंशदान की रिपोर्ट प्रस्तुत करनी होगी। ये धारा उनतीस सी के तहत किया जाएगा। पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल या तो नए पंजीकृत दल होते हैं या फिर ऐसे दल होते हैं जिन्हें राज्य स्तरीय दल बनने के लिए विधानसभा या आम चुनावों में पर्याप्त प्रतिशत मत हासिल नहीं हुए हैं। इसके अलावा जिन्होंने पंजीकृत होने के बाद कभी निर्वाचन में हिस्सा नहीं लिया।
फर्स्ट मूवर्स कोएलिशन। हाल ही में Bharat first movers coalition steering board में शामिल हुआ है। इसे अमेरिका और विश्व आर्थिक मंच ने ग्लासगो, स्कॉटलैंड में कोप 26 में लॉन्च किया था। फर्स्ट मूवर्स कोएलिशन एक वैश्विक पहल है। ये उन सात औद्योगिक क्षेत्रों का विकार्बनीकरण करने के लिए कंपनियों की क्रय शक्ति का उपयोग करती है, जिनका उत्सर्जन कम करने में कठिनाई आती है। इनमें एल्यूमिनियम, विमानन, रसायन, कंक्रीट, शिपिंग, स्टील और ट्रक क्षेत्र शामिल हैं। ये वर्तमान में वैश्विक उत्सर्जन के 30 प्रतिशत के लिए जिम्मेदार हैं। ये शून्य कार्बन प्रौद्योगिकियों के व्यवसायीकरण पर लक्षित है। साथ ही नेट जीरो लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आवश्यक महत्वपूर्ण उभरती प्रौद्योगिकियों को प्रोत्साहित करने पर केंद्रित है। और आइए अब आपको बताते हैं व्यापार के समक्ष तकनीकी बाधाओं के बारे में। हाल ही में भारतीय प्रतिनिधि को व्यापार के समक्ष तकनीकी बाधाओं पर विश्व व्यापार संगठन की समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। व्यापार के समक्ष तकनीकी बाधाएं अनिवार्य तकनीकी नियमों और स्वैच्छिक समाधानों को संदर्भित करता है। ये नियम और समाधान किसी उत्पाद की विशेषताओं को परिभाषित करते हैं, जैसे कि उसकी आकृति, माप, डिजाइन और पैकेजिंग आदि। टीबीटी पर विश्व व्यापार संगठन का समझौता एक निवारक साधन है। इसका उद्देश्य ये सुनिश्चित करना है कि ऐसे उपाय गैर भेदभावपूर्ण हों, साथ ही व्यापार में अनावश्यक बाधाएं पैदा नहीं करने वाले हों। टीबीटी समिति के कार्य में दो व्यापक क्षेत्र शामिल हैं, विशेष उपायों की समीक्षा और टीबीटी समझौते के कार्यान्वयन को मजबूत करना। बोंगो सागर अभ्यास। ये भारत और बांग्लादेश के द्विपक्षीय नौसैन्य अभ्यास बोंगो सागर का तीसरा संस्करण है। ये बांग्लादेश के पोर्ट मोंगला में शुरू हुआ है। राष्ट्रीय शिशु गृह योजना। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अनुसार राष्ट्रीय शिशु गृह योजना के लिए वित्त की कमी बनी हुई है। नेशनल क्रैच स्कीम का संचालन महिला एवं बाल विकास मंत्रालय कर रहा है। ये योजना कामकाजी माताओं के बच्चों को दिन के समय देखभाल की सुविधाएं प्रदान करने के लिए चलाई जा रही है। इससे पहले कामकाजी माताओं के बच्चों के लिए राजीव गांधी राष्ट्रीय शिशु गृह योजना के रूप में जाना जाता था। ये योजना कई सेवाओं को एकीकृत पैकेज प्रदान करती है, जैसे सोने की सुविधाओं सहित डे केयर सुविधाएं, अनुपूरक पोषाहार, विकास निगरानी, स्वास्थ्य जांच और टीकाकरण। परम पोरुल। परम पोरुल एक अत्याधुनिक सुपर कंप्यूटर है। इसे राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के द्वितीय चरण के तहत एनआईटी तिरुचिरापल्ली में स्थापित किया गया है। परम पोरुल के निर्माण के लिए उपयोग किए जाने वाले अधिकांश घटकों का निर्माण देश में ही हुआ है, साथ ही उनकी असेंबलिंग भी देश के भीतर ही हुई है। ये उच्च शक्ति आधारित उपयोग में प्रभावशीलता प्राप्त करने के लिए डायरेक्ट कॉन्टैक्ट लिक्विड कूलिंग तकनीक पर आधारित है। इससे परिचालन लागत में कमी आती है। नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत अब तक 24 पेटाफ्लॉप्स की कंप्यूटिंग क्षमता के साथ देश भर में 15 सुपर कंप्यूटर स्थापित किए जा चुके हैं। स्वदेशी रूप से असेंबल किया गया पहला सुपर कंप्यूटर परम शिवाय था।
नेटवर्क स्लाइसिंग। यदि संचार नेटवर्क पर नेटवर्क स्लाइसिंग की जाती है और पक्षपातपूर्ण व्यवहार किया जाता है तो 5G नेटवर्क और भारत में नेट न्यूट्रलिटी कानूनों के बीच विरोधाभास पैदा हो जाएगा। और इसका कारण ये है कि विशेष उपयोग मामलों के संदर्भ में 5G नेटवर्क में अपेक्षा के अनुसार परिवर्तन नहीं किया जा सकता। नेटवर्क स्लाइसिंग एक नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन है। ये एक सामान्य भौतिक बुनियादी ढांचे के शीर्ष पर कई नेटवर्क बनाने की अनुमति देता है, जो कि वर्चुअल होंगे और स्वतंत्र होंगे। ये कॉन्फ़िगरेशन समग्र 5G संरचना का एक अनिवार्य घटक बन गया है। नेटवर्क के प्रत्येक स्लाइस या हिस्से को एप्लीकेशन, उपयोग मामले या ग्राहक की विशेष आवश्यकताओं के आधार पर आवंटित किया जा सकता है। मैग्नेट्रॉन। सरकार ने देशज S band tunable magnetron for particle accelerators के विकास और व्यवसायीकरण के लिए वित्तीय सहायता की घोषणा की है। इस मैग्नेट्रॉन में 2 मिलीमीटर ब्रेन ट्यूमर का भी इलाज करने की क्षमता है। इसे वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद, केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिकी अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान यानी सीएसआईआर और सीईईआरआई ने विकसित किया है। मैग्नेट्रॉन एक उच्च शक्ति वाली वैक्यूम ट्यूब है। ये स्वप्रेरित माइक्रोवेव ऑसिलेटर के रूप में कार्य करती है। इसका उपयोग सामग्री के गैर विनाशकारी परीक्षण, कैंसर के उपचार के लिए विकिरण चिकित्सा मशीनों, रडार आदि में किया जा सकता है। एच डी थ्री फोर फोर थ्री भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने देश की पहली नरम गेहूं की किस्म विकसित की है। इसका नाम Pusa soft wheat one H D three four four three है। और आइए बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थानों के बारे में। खेरसान क्षेत्र। रूस ने यूक्रेन के खेरसान क्षेत्र में एक नया प्रशासन स्थापित किया है। साथ ही उसने इस क्षेत्र में रूबल को मुद्रा के रूप में पेश करना शुरू कर दिया है। क्रीमिया से लगा हुआ खेरसोन क्षेत्र नीपर नदी के पश्चिमी तट पर दक्षिणी यूक्रेन में स्थित है। रूस ने क्रीमिया पर वर्ष 2014 में अधिकार कर लिया था। वर्ष 1778 में ये काला सागर तट पर रूसी सेना का पहला नौसैनिक अड्डा और शिपयार्ड था। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए, हाथ और चेहरा साफ रखिए, क्योंकि कोरोना अभी पूरी तरह से समाप्त नहीं हुआ है, इसलिए एहतियात बरतिए। और अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। इसी अपील के साथ Vision IAS की पूरी टीम आपसे इजाजत लेती है। नमस्कार, थैंक यू फॉर लिसनिंग.